असलाम अलेकुम वीवर्स वेलकम टू वाज मास किचिन आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मुटन की रेसिपी जो की बहुत बनाना जिसको असान है और बहुत ही ज्यादा टेस्की बनकर तयार होगा तो यहां पर इसके लिए 1 kg मुटन लिया हुआ है तो सबसे पहले हम इसमे अधर में हम अधरी डाल देंगे और इसको मारे नेशन के लिए हम लग देंगे साइड में और यहां पर हमने देखे कुछ मसाले लिए हो जिसमें टमाटर है जाए पत्री है हमारे पास लॉंग है पांच चे और दो चमच हमारे पास ख़ड़ा धनिया है दस बारा काली इन सभी मसालों को हम ड्राय रोस कर लेंगे तो क्वांटिटी हमने आपको बता दिये स्टार फुल मर्पस यहां पे दो हैं दाल चीनी का बड़ा टुकरा है और यह सारे जो मसाले अभी हमने आपको शो किये हैं इनको हमने ड्राय रोस कर लेना है एक तवे पर आप इनको ड यह से दो चमच मिर्ची काश्मीरी मिर्ची है अप नहीं साब से मिर्ची कम लें और दही दिया हुआ है और अधर हमारे मसाले देके बोन गये इनको हम निकाल लेंगे ठंडा होने पर इनको जार में डाल कर हम ग्राइंड कर देंगे तो आप यहां पर इनका इसे फाइन और दही डालने के बाद हम इसमें मिर्ची डाल देंगे और मिर्ची हमने बताए कश्मीरी मिर्ची ली है और यहां पर तीन चम्मच लैसन अद्रफ का पेस्ट और वन टिबल स्पोन इसमें कसूरी मेती हातों से क्रश करके डाले बहुत अच्छा टेस्ट आएगा बहुत ही इन दोनों को हमने अलग ब्राइं कर लेना है arts Master correct और यह देखें इस तरीके से एसका हमने फाइन पेस्ट बना लेना है और यह पेस्ट हमारा त्यार HC प्यार्चाट इसको भी हमने में मतन में जो हम मरिनेशन की रख रहेते इसी में डाल देना है और इसको मसालो को मिक्स कर लेना है इसके बाद करी बनाना बहुत जादा असान हो जाएगा एक बर आप ट्राय करके जरूर देखेगा और इसको 10-15 नट के लिए चोड़ दीजे और उसके बाद सीधे हम यहां पर कड़ाई में इसको डाल देंगे और थोड़ा सा पानी हम यहां पर आडाउन कर देंगे इसमें ताकि जो मसाले मारे बटन में चिपके वो भी निकल जाएं इसको इसको बनाते समय यह है चिपके अगा भी नहीं और यहाँ हम यहां पर तेढ़ य्शे करेंगे जिसमें हमने यहां को फ्राय किया था तो तो दो से टीम टेबल स्पून यहां पर ओैल जो-इसके साथ बटन को फ्राय करना भूल ना बहुत होगा क्योंकि मसाले चिपकते हैं और यहां पर हम इसको लगतार भूंते रहेंगे जब तक इसे और सेपरेट ना हो जाए और उसके बाद हम इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर ढखतें जाए इसको बीच बीच में चलाते रहें हमने इसको इतनी देर ढख कर पकाना है तब तक इसमें के हमारे पास फ्रेश मलाई है मलाई यह हमारे घर की मलाई है दूद के उपर वाली तो तीन चमच तीन तबिन स्पूर मने डाली है काटा हुआ रधनिया डाला है आप खुद देखोगे कि इसको बनाना कितना असान है और टेस्स इतना पॉपिक्ट आएगा कि आप कर दिया है और देखे कितनी बड़िया रंगत आयी है मतन की यहां पी स्कूप्स में देंगे हम कोल का फ्यूम देने के लिए चूटी कटोरी में आप जला हुआ कोल रग दे और इसमें ठोड़ा सा देशी ड़ा और और इस फ्यूम को हमने ढगकर इसी मतन करी में अपना इस लीजिए और यह मज़िदार सी मटन क्री हमारी बनकर तैयार है आप इसको सर्व कर सकते हैं इसको बटर नान रोटी चपाती रुमाली रोटी किसी से भी आप इंजॉय कर सकते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करें चैनल पर पहली बार आये तो थैंक यू